ECL यानी entertainers cricket league और भारत की पहली ऐसी क्रिकेट लीग जहां पे सोशल मीडिया स्टार्स को खिलाया जा रहा है एक ही प्लेटफॉर्म के नीचे IG indoor stadium New Delhi में। और ये लीग का कल पहला मैच था जहां पे हमने देखा, पहले मैच का आपको हाईलाइट दिया कि जिस तरह एलविश वर्सेस फुकरा इंसान का जो मैच था उस पर किस तरह का प्रदर्शन रहा और Elvish Yadav ने आते ही पहला ही मैच जो है वो जीत लिया। अब हम आज बात करेंगे सेकेंड मैच के बीच में जो कि था मुनव्वर वर्सेस Anurag Dwivedi, यानी मुंबई वर्सेस लखनऊ के बीच में मैच था, जहां पे टॉस जो था वो मुंबई के ऑपोजिट वाली जो टीम थी lucknow lions, उसने टॉस जीता था और पहले फैसला किया फील्डिंग का, जहां पे उसने पहले मैच में देख लिया था जब मुनव्वर फुकरा का मैच हुआ था, जहां पे उन्होंने देखा कि एलविश जो है उनको उन्होंने कहीं ना कहीं पहले बॉलिंग फील्डिंग लेके जो है कहीं ना कहीं उनको एक बढ़त हासिल हुई है। तो यही सेम फॉर्मेट उन्होंने भी चूज़ किया Anurag Dwivedi ने और उन्होंने पहले फील्डिंग करने का फैसला लिया। अब सबसे पहले फील्डिंग की अगर बात की जाए तो अनुराग की जो टीम है कहीं ना कहीं फील्डिंग के मामले में थोड़ा सा दिखाई दिया कि थोड़ा सा उनको कमज़ोर है फील्डिंग और कहीं ना कहीं बैटिंग लाइनअप पे भी काम करने की ज़रूरत है Anurag Dwivedi की टीम की। तो सबसे पहले आते हैं, अगर फर्स्ट हाफ या फर्स्ट इनिंग्स की बात की जाए तो रन्स की बात की जाए तो 159 रन स्कोर किए मुंबई की टीम ने बैटिंग करते हुए। हालांकि मुंबई की टीम की मैं एक तारीफ करना चाहूँगा कि बेशक उसके कप्तान मुनव्वर हैं, लास्ट में खेलने आए, उतना अच्छा प्रदर्शन तो नहीं किया, 0 पे आउट हो गए, लेकिन उनकी बैटिंग लाइनअप बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और मुंबई ऐसी एक टीम है जिसके बारे में मैं जितना मैंने खुद लाइव मैच देखा कि मुंबई की टीम में बहुत ही अच्छे प्लेयर्स हैं और सब ऑलराउंडर है, मतलब उनकी बैटिंग भी बहुत शानदार है, उनकी बॉलिंग भी बहुत शानदार, और सबसे बेस्ट जो चीज़ मुझे लगी वो है फील्डिंग। भाई इतने रन्स बचाए हैं फील्डर्स ने और सबसे ज़्यादा अगर मैं नाम लूँ इस प्लेयर का जिनका नाम है मुदस्सिर भट्ट, ये ऐसे एक प्लेयर थे जो कि MVP थे, जिनको मैं कह सकता हूँ कि main player of the match थे, क्योंकि अगर इनकी स्कोरिंग की बात की जाए तो 65 रन बनाए इन्होंने सिर्फ 21 गेंदों में, और वहीं विकेट्स भी ली, यानी ये ऑलराउंडर हैं, इन्होंने 3 विकेटें भी ली 2 ओवर्स में। तो बहुत ही कमाल की इनकी बैटिंग और बल्लेबाजी तो थी ही, वहीं इनकी फील्डिंग और बॉलिंग भी बेहद ही कमाल की थी। और मुंबई की ये टीम, मुझे लगता है कि मुंबई की ये जान है ये प्लेयर, क्योंकि इन्होंने बेशक शुरुआत में आके बल्लेबाजी से भी रिकॉर्ड तोड़े और पहले ऐसे क्रिकेटर बन चुके हैं इन मैचों में जिसने सबसे ज़्यादा रन जो है वो स्कोर किए हैं। इसके बाद अब चलते हैं बैटिंग पे लखनऊ की लॉयंस की। हालांकि दहाड़ के तो आए थे, अनुराग जी ने बहुत सारी प्रेडिक्शंस की थी, बहुत सारे बड़े बड़े वादे किए थे कि हम जीतेंगे, लेकिन वही होता है ना, जो कहते हैं ना कि जो बड़ी बड़ी बातें करते हो मैदान में आके वो ढेर हो जाते, तो वही ऐसा अनुराग के साथ हुआ और अनुराग आते ही भैया पहली बॉल पे आउट हो गए। तो कप्तान मैं दोनों ही कहना चाहूँगा, दोनों कप्तानों ने ही कप्तानी पारी तो कहीं खेली नहीं, जहाँ मुनव्वर भी 0 पे आउट हो गए और वहीं अनुराग भी 0 पे आउट हो गए। हालांकि मुनव्वर रन आउट हुए हैं तो कहीं ना कहीं उनके तरफ एक चांस था कि अगर वो बैटिंग करते तो क्या होता, लेकिन हाँ अनुराग तो सीधा कैच आउट हुए हैं, तो उनका तो एक सीधा सीधा जायज़ है कि आप नहीं अच्छा प्रदर्शन कर पाए। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो इनका फैसला था बाद में बैटिंग करने का अनुराग का, वो कहीं ना कहीं गलत साबित हुआ। अगर पहले बल्लेबाजी करते तो मेरे हिसाब से उनके लिए एक अच्छी चीज़ थी, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि जो पहले बल्लेबाजी कर रहा है वो ज़्यादा रन स्कोर कर पा रहा है। और स्पिनर्स के लिए जहां लोग कह रहे थे कि ये जो इंडोर स्टेडियम है 30 यार्ड्स की बाउंड्री है, जहां स्पिनर्स के लिए जो है फ़ायदेमंद नहीं रहेगा, स्पिनर्स को मार पड़ेगी और फास्ट बॉलर्स यहाँ पे कामयाब होंगे। बट यहाँ पे उल्टा ही हो रहा है, यहाँ पे स्पिनर्स जो हैं वो ज़्यादा विकेटें ले रहे हैं। जैसे हमने कल भी देखा, मतलब इससे पहले के जो मैच में हमने आपने जो वीडियो देखी होगी उसमें भी हमने देखा कि जिस तरह केशव जो है कितनी बढ़िया उन्होंने गगन जो है कितनी बढ़िया हैट्रिक ली और पहली ECL के प्लेयर बन चुके हैं जिन्होंने हैट्रिक ली है। तो कहीं ना कहीं स्पिनर्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा एक योगदान है। और कहीं ना कहीं अगर बात की जाए तो खुद अनुराग भी एक स्पिनर हैं, तो उन्होंने भी विकेट ली है, तो कहीं ना कहीं उनके लिए भी एक मुझे लगता है कि स्पिनर्स को ज़्यादा खिलाना चाहिए था। और थोड़ा सा मैं बोलना चाहूँगा कि सभी टीम्स को मुंबई से डरने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि मुंबई भाई ऑलराउंडर टीम है। इसके पास फील्डिंग जितनी स्ट्रॉन्ग है, इसके पास बैटिंग उतनी स्ट्रॉन्ग है और वहीं इसके पास बॉलिंग भी उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो मुझे लगता है सभी टीम्स को मैं एक वार्निंग दे देता हूँ कि भाई Mumbai disruptors से बच के रहो, कहीं आप सभी को डिस्टर्ब ना कर दें। और आगे आने वाले मुकाबले बड़े ज़्यादा खास हैं, क्योंकि अगर बात की जाए तो अगला मुकाबला जो होने वाला है वो डे 2 की अगर बात की जाऊँ तो पंजाब वीर्स वर्सेस डायनामिक्स दिल्ली, और वहीं दूसरा मुकाबला है फुकरा इंसान वर्सेस मुनव्वर, यानी बैंगलोर वर्सेस मुंबई का। तो उसकी भी हाईलाइट्स आपको देंगे। फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं ECL में हमें ज़रूर बताएं। ऐसी तमाम अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।